जय हिंद दोस्तों, हम सरलीकरण जो चैप्टर है इसको स्टार्ट कर चुके हैं। इसका पार्ट वन हमने पढ़ लिया है, ठीक है। इसमें बहुत ज़्यादा बेसिक नहीं है, लेकिन क्वेश्चन के माध्यम से इसके जो प्रश्न है अब उनको प्रैक्टिस जितना ज़्यादा करेंगे उतने इसके प्रश्न हम परीक्षा में आसानी से बना पाएंगे, ठीक है। आज सेकंड पार्ट में और क्वेश्चनों को सॉल्व करेंगे। इस तरीके से हम आगे की वीडियोज़ में भी जल्दी ही इस चैप्टर को कंप्लीट कर लेंगे। तो आप डेली क्लासेस ज़रूर अटेंड कीजिएगा और वीडियो को लाइक शेयर नहीं करा जल्दी से वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और देखिए और वीडियोस देखना है तो उन सभी के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन, इसको कैसे सॉल्व करेंगे। आपके सामने प्रश्न देखिए, नौ सौ निन्यानवे सही एक बटे सात प्लस नौ सौ निन्यानवे सही दो बटे सात, इसी प्रकार से आगे है, है ना। तो सभी में सामने कितना है नौ सौ निन्यानवे और यहाँ पर भिन्न के रूप में संख्या लिखी है। ऐसा प्रश्न परीक्षा में ज़रूर पूछा जाता है, तो ध्यान देना। इस तरीके के प्रश्नों को सॉल्व करने के लिए अब क्या करना है, जो सामने संख्या लिखी है उसको हमें अलग प्लस कर लेना है। नौ सौ निन्यानवे, नौ सौ निन्यानवे, नौ सौ निन्यानवे है ना, तो इन सबको प्लस करेंगे। इससे भी और जल्दी सॉल्व करना हो, देखिए एक दो तीन चार पाँच छः, छः बार जोड़ेंगे तो एक बार में ही इसमें देखिए छः से गुणा कर दें तो बात वही हो जाएगी नौ सौ निन्यानवे प्लस, देखिए इसको छः बार प्लस करने से अच्छा है कि इसको छः से गुणा कर दें, हमें संख्या मिल जाएगी, ठीक है। अब इसके बाद बीच में प्लस लगाए तो प्लस लगाए, कितना बचा यहाँ से एक बटे सात, यहाँ से देखें तो दो बटे सात, यहाँ से तीन बटे सात, यहाँ से चार बटे सात, यहाँ से पाँच बटे सात और यहाँ से छः बटे सात। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है। इसके ऐसे मल्टीप्लाई कर लिए, छः नाम चौवन, असलाई पाँच, चौवन और पाँच कितने होंगे उनसठ, असलाई पाँच, चौवन और पाँच उनसठ। इतना समझ में आ गया होगा। देखिए नीचे एक जैसी संख्या है तो एलसीएम सात ही आएगा, तो ऊपर संख्या प्लस हो जाएंगी, मैं डायरेक्ट कर दूं। देखिए एक प्लस दो तीन इस प्रकार से लिखें, इसलिए हम एक ही बार में कर दो और एक तीन, तीन छः, छः चार दस, दस पाँच पंद्रह और छः इक्कीस, तो सात से इक्कीस तीन बार में कैंसिल, तीन इसमें जुड़ जाएगा, तो तीन जुड़े कितना आएगा सात नौ नौ पाँच, तो उत्तर आ गया आपका पाँच हज़ार नौ सौ संतानवे। देखिए सी वाला आपका उत्तर हो जाएगा, ठीक है। इन प्रश्नों की आप प्रैक्टिस घर पर ज़रूर करें, क्योंकि यही सारे प्रश्न परीक्षा में पूछे जाते हैं और आपको अच्छे से तैयारी करना चाहिए, क्योंकि देखिए जब एग्ज़ाम नज़दीक होता है तब हम उतने बेहतर तैयारी नहीं कर पाते जितना एग्ज़ाम हमें थोड़ा दूर होता है तो हम और बेहतर तैयारी कर पाते हैं, हमें सफिशेंट समय मिल जाता है प्रैक्टिस के लिए, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर ध्यान से ब्रैकेट में है one plus one upon x plus one और दूसरे ब्रैकेट में one plus one upon x plus two, इस प्रकार से है ना, आगे x plus three x plus four. इसमें देखिए बाकी हमें कुछ नियम नहीं दिख रहा है इसमें लगता हुआ, तो डायरेक्ट ही इसको सॉल्व कर दें। देखिए इसके नीचे कुछ नहीं यानी एक है, एक है, तो इसमें एलसीएम लेंगे तो कितना आएगा, इसमें एलसीएम लेंगे तो एक्स प्लस वन ही आएगा।
इसका इसमें मल्टीप्लाई हो जाएगा एक्स प्लस वन और प्लस वन, तो वन में वन जुड़ेगा, देखिए मैं साइड में बता देता हूँ, एक्स प्लस वन हो जाएगा और प्लस वन है तो वन और वन टू हो जाएगा, यानी कि एक्स प्लस टू। इतनी बात क्लियर है, ये ब्रैकेट सॉल्व हो गया। दूसरा एक्स प्लस टू का इसमें करेंगे प्लस वन है तो टू और वन कितना हो जाएगा, थ्री एक्स प्लस थ्री, ठीक है। अगले में देखें x plus three, x plus three और वन, वन प्लस होगा थ्री में तो फोर हो जाएगा और नीचे एक्स प्लस थ्री। अगले में देखें तो एक्स प्लस फोर और यहाँ पे वन ऐड होगा कितना आ जाएगा, फाइव एक्स प्लस फोर। अब यहाँ पे हमें देखना है कौन सी संख्या कट रही है, यानी बीच में देखिए कुछ नहीं, मतलब इंटू होता है, ठीक है। ऊपर एक्स प्लस टू से नीचे एक्स प्लस टू कट रहा है, ऊपर एक्स प्लस फोर से नीचे एक्स प्लस फोर कट रहा है, यहाँ पे एक्स प्लस थ्री से एक्स प्लस थ्री कट रहा है। ऊपर कितना बचा एक्स प्लस फाइव और नीचे कितना बचा एक्स प्लस वन, ठीक है। यही हमारा उत्तर हो जाएगा, एक बार चेक कर लें, ये वाला यहाँ पर आंसर हो गया, कोई समस्या नहीं है। चलिए वीडियो को लाइक नहीं करा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, यदि x माइनस एक्स एक बटे एक्स हो और इसका मान दो हो, है ना, इसका मान दो हो तो हमें मान निकालना है x की घात दो प्लस एक, एक बटे एक्स की घात दो का मान यहाँ से हमें निकालना है। अब ध्यान देना, इस तरीके के सारे प्रश्न मैं एक साथ करा दे रहा हूँ जिससे कि आपका जो कन्फ्यूज़न है और नंबर ऑफ टाइप क्वेश्चन है वो क्लियर हो जाए। तो देखना, एक का मान दिया है और दूसरे का मान पूछा है, तो यहाँ पे देख रहा है स्क्वायर है, तो इसकी हेल्प से आंसर निकालेंगे। स्क्वायर स्क्वायर करने के लिए इन दोनों को स्क्वायर कर दें, यहीं पे कर दे रहा हूँ ना, स्क्वायर करेंगे तो स्क्वायर खोलेंगे, देखिए ए हो गया, ए बी हो गया, ए स्क्वायर प्लस क्या हो जाएगा B square, A minus B का होल स्क्वायर क्या होता है A square plus B square minus two A B. तो ए यहाँ पर एक्स है और बी यहाँ पर एक बटे एक्स है, बराबर दो का इस साइड स्क्वायर करेंगे चार, यहाँ से एक्स एक्स कट जाएगा, माइनस दो उस साइड आएंगे प्लस के छः हो जाएंगे, x square plus one upon x square minus दो उस साइड जाके चार में जोड़ जाएंगे प्लस के छः आ जाएगा। देखिए इसका मान पूछा था तो हमने निकाल लिया, यानी इसकी हेल्प से जो पूछा है उसका आंसर हम निकालने की कोशिश करेंगे, ठीक है। चलिए अब हम नेक्स्ट प्रश्न की ओर आगे बढ़ते हैं, ध्यान से समझिएगा। आपको कहीं भी कोई प्रॉब्लम आती है तो मुझसे आप पूछ सकते हैं कमेंट्स बॉक्स में भी, और टेलीग्राम चैनल की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, उसको भी ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा। देखिए यदि x प्लस कितना है एक बटे एक्स बराबर पाँच हो तो यहाँ पे x cube plus one upon x cube का मान यहाँ से निकालना है। यहाँ पे देखिए घात तीन है और यहाँ पे कोई घात नहीं है, जब कोई घात नहीं होती सवाल और सरल हो जाता है, सिंपल हम दोनों साइड घात तीन कर दें ना, क्यू निकाल दें, तो यहाँ पे क्या फार्मूला बन जाएगा ए प्लस बी का होल क्यू, ठीक है। ए प्लस बी का होल क्यू क्या होता है देखिएगा, देखिए जो फॉर्मूले है वो मैं पहली क्लास में पढ़ा चुका हूँ, नंबर सिस्टम वाली फर्स्ट क्लास में ही, ठीक है।
तो फिर फिर से रिपीट करता हूँ, ए प्लस बी का क्यू क्या होगा दोस्तों, ए प्लस बी का होल क्यू होगा। यहाँ पे ए क्यू ए एक्स है और बी एक बटे एक्स है। A cube B cube plus three A B और ब्रैकेट में आता है ए प्लस बी, ठीक है। ए की वैल्यू एक्स है और बी की वैल्यू एक बटे एक्स है, बराबर पाँच का क्यू करें कितना आएगा एक सौ पच्चीस। एक्स एक्स यहाँ पे कट जाएगा, कोई समस्या। देखिए इसकी वैल्यू एक्स प्लस एक बटे एक्स, एक्स प्लस एक बटे एक्स की वैल्यू क्वेश्चन में पाँच दी थी, तो यहाँ पे पाँच रख सकते हैं। तो जब पाँच रखेंगे तो पाँच तीन पंद्रह हो जाएंगे। देखिए इसको अब मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ x cube plus one upon x cube, यहाँ पे इसकी जगह पाँच रखेंगे तो पाँच तीन पंद्रह, पंद्रह उस साइड जाएंगे एक सौ पच्चीस से माइनस होंगे, ठीक है। तो एक सौ पच्चीस से माइनस होंगे कितना बचेगा, जीरो एक और एक, ठीक है। तो देखिए इसका मान आ गया आपके पास x cube plus one upon x cube का मान आ गया एक सौ दस, तो बी वाला उत्तर आपका राइट होगा, ठीक है। बस इन प्रश्नों की आपको प्रैक्टिस करना है, जितनी ज़्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे उतनी स्पीड भी इंक्रीज़ होगी और आपकी जो थॉट प्रोसेस है वो बहुत अच्छे से काम करेगा, है ना। मैथमेटिक्स में बस मैन है कि हमने एक बार प्रश्नों को सॉल्व करना सीख लिया, बस उसकी प्रैक्टिस हम जितनी बार करते हैं तो जब भी प्रश्न हमारे सामने आएगा उस पैटर्न का तो हम उसको आसानी से सॉल्व कर पाते हैं, है ना। तो आप एकदम से ऐसा नहीं होगा कि आप बिल्कुल अभी एक पहली बार पढ़ रहे हो तुरंत सवाल सॉल्व होने लगेंगे, नहीं होंगे। आप पढ़िएगा, प्रैक्टिस करिएगा, फिर से रिवाइज़ करिएगा, फिर आपसे धीरे धीरे करके बनने लगेंगे। लेकिन आप कोशिश बिल्कुल मत छोड़िएगा, जितनी ज़्यादा कोशिश करेंगे उतना जल्दी आप मैथ्स सीख जाएंगे, ठीक है। यदि ब्रैकेट में है ए प्लस एक बटे ए बराबर छः हो तो ए की घात चार प्लस ए की घात चार का मान निकालना है। अब ए की घात चार, इस साइड यदि घात कुछ भी नहीं है तो सारा आ, सवाल हमारा सरल हो जाता है। डायरेक्ट चार की घात का कोई फार्मूला नहीं होता, तो हम इसमें क्या कर दें, पहले घात दो कर दें, दोनों साइड घात दो कर दें, तो देखिए ए प्लस बी का होल स्क्वायर बन जाएगा, यानी कि A square plus B square plus two A B, ठीक है। ए प्लस बी का होल स्क्वायर हमने खोला, A square B square plus two A B, और छः का स्क्वायर कितना होगा छत्तीस, ए से ए कट जाएगा, तो यहाँ पे कितना मिला A square plus one upon A square, दो साइड आएगा चौ छत्तीस से माइनस हो कितना बचेगा चौंतीस। देखिए यहाँ पे A square plus one upon A square आया, लेकिन यहाँ पे तो घात चार में पूछा है, तो चार में पूछा है तो कोई बात नहीं। अब इसको हम फिर से स्क्वायर कर दें, फिर से स्क्वायर कर दें, तो अब यहाँ पे ए वैल्यू ए स्क्वायर हो गई, बी की value one upon A square हो गई, तो इसमें फिर से फॉर्मूला लगा दें ए स्क्वायर, तो दो घात तो पहले से ही है, दो और हो जाएगी कितनी हो जाएगी चार, बी स्क्वायर कितनी हो जाएगी एक ही घात चार, plus two a b, a यहाँ पर ए स्क्वायर है, b यहाँ पर एक बटे ए स्क्वायर है, ठीक है, बराबर चौंतीस का स्क्वायर, चौंतीस का स्क्वायर आप साइड से कर लीजिए, चौंतीस गुणा चार चार सोलह, सला एक चार तीन बारह और एक तेरह, तीन चार बारह, सिलाई एक तीन तीन नौ और एक दस, कितना आ जाएगा छः पाँच एक एक, यानी ग्यारह सौ छप्पन, ठीक है। ए स्क्वायर से ए स्क्वायर कट गई, दो प्लस के उस साइड आएगा माइनस के हो जाएंगे, एक ही घात चार प्लस एक बटे एक ही घात चार बराबर दो प्लस के हैं उस साइड जाके ग्यारह सौ छप्पन से माइनस होंगे ग्यारह सौ चौवन। अब देखिए प्रश्न में यही पूछा है ना, एक ही घात चार प्लस एक ही घात प्लस एक बटे एक ही घात चार, इसका माना जाए ग्यारह सौ चौवन। ऑप्शन में चेक करिए ये वाला राइट होगा, ठीक है। तो हमें बस इनकी प्रैक्टिस, वही आपसे अगेन कह रहा हूँ कि प्रैक्टिस करिएगा, माइंड में ऑटोमेटिक क्लियर हो जाएगा कि हम प्रश्नों को कैसे सॉल्व करते हैं। और हम सिस्टमेटिक वे में चैप्टर वाइज मैथ्स पढ़ रहे हैं, तो आप रेगुलर क्लासेस को ज़रूर फॉलो करिएगा। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट सवाल देखिए अब, यदि ब्रैकेट में x माइनस एक बटे एक्स बराबर दो है ना, इसको ध्यान से समझना, थोड़ा सा गलत लिखा गया था। X माइनस एक बटे एक्स बराबर दो हो तो x की घात चार प्लस एक बटे एक्स की घात चार का मान यहाँ से हमें निकालना है। यहाँ पर कोई घात नहीं है, यहाँ पर चार घात निकालना है, तो आप क्या करेंगे, पहले यहाँ पर दो घात लगा देंगे, फिर जो आंसर आएगा उसको फिर से स्क्वायर कर देंगे तो चार घात मिल जाएगा। तो a माइनस बी का स्क्वायर क्या होगा, a square plus b square minus two a b. अब आप अच्छे से समझ गए होंगे, दो का स्क्वायर चार, एक्स एक्स कट जाएगा, तो यहाँ पे आ गया x square one upon x square minus दो है उस साइड आके प्लस का हो जाएगा और इसमें ऐड होके छः हो जाएगा। यहाँ पे घात चार चाहिए तो अगेन इसका स्क्वायर कर दें तो a प्लस बी का स्क्वायर फिर से बन गया, क्या हो गया देखिए ए स्क्वायर दो घात पहले से है और दो का गुणा होगा चार घात हो जाएगी, बी स्क्वायर प्लस कितना two a b, two a x square है और बी कितना है एक बटे एक्स स्क्वायर बराबर छः छः छत्तीस, ठीक है। अब देखना यहाँ पर इससे इसको काट दें, आ, दो है प्लस का उस साइड आके माइनस हो जाएगा, तो यहाँ पे एक्स की घात चार प्लस वन अपॉन एक्स की घात चार, दो उस साइड आके माइनस हो जाएगा, कितना आएगा चौंतीस। तो चौंतीस आंसर देख लीजिए सी वाला, यहाँ तक कोई समस्या नहीं होना चाहिए। अब देखिएगा जो नेक्स्ट सवाल है इसको ध्यान से समझिएगा। यदि x plus one upon x बराबर रूट तेरह हो तो X की घात तीन माइनस एक बटे एक्स की घात तीन का मान यहाँ से निकालना है। अब यहाँ पर थोड़ा समझने वाली बात क्या है, यहाँ पर देखना ध्यान से। यहाँ पर आपके घात तीन दिख रही है और यहाँ पर हम दो घात लगाएं तो तीन नहीं बनेगी, फिर से दो घात और करें चार हो जाएगी, लेकिन तीन नहीं बनेगी, है ना। तो जब इस कंडीशन में ऐसी कोई कंडीशन बनती है तो थोड़ा सा हमें इसमें एक्स्ट्रा कुछ चीज़ें मालूम होना चाहिए, कुछ चीज़ें बैलेंस करना आना चाहिए, तभी सवाल बनेगा। थोड़ा सा हार्ड लेवल का प्रश्न है, ठीक है, बहुत कम परीक्षा में पूछा जाता है, लेकिन जिस परीक्षा में पूछ लिया जाता है सामान्यतः बच्चों से नहीं बनता। तो आप ध्यान से देखिएगा, मैं आपको हर एक क्वेश्चन सॉल्व करा रहा हूँ, बिल्कुल जीरो लेवल से लेकर मीडियम और हाई लेवल के सारे प्रश्न, ठीक है। अब देखना है इसको हम कैसे सॉल्व करेंगे। पहली बात तो मैंने आपको बता दिया ना, एक्स की घात तीन बनाना है, तो डायरेक्ट हम इसकी घात, आप हो सकता है कहें कि सर इसके क्यू कर दीजिए, क्यू करेंगे तो बीच में माइनस है ना, यहाँ पे बीच में क्या है, माइनस है, तो ए क्यू देखिए A cube plus B cube हो जाएगा, बीच में प्लस आएगा, माइनस फिर भी नहीं है, प्लस थ्री ए बी और ब्रैकेट में ए प्लस बी, नहीं आ रहा माइनस। तो इसमें हमें पहले इसको माइनस में बदलना होगा कैसे भी करके ना। देखिए अब इसको सम, समझने के लिए हमें इसमें देखिए x plus one by x, ठीक है। अब इसको हम बैलेंस करने के लिए हम क्या करते हैं कि देखिए इसको हम इससे यहाँ से रूट हटाए, यहाँ से रूट हटा रहा हूँ, ठीक है, तो इस साइड इस साइड चढ़ जाएगा, रूट हटाएंगे इस साइड स्क्वायर हो जाएगा, तो x plus one upon x का स्क्वायर, ठीक है। इसके प्लेस पे हमें कुछ लिखना हो तो ऐसा कुछ लिख सकते हैं क्या, हम एक बार चेक कर लें। इसके बराबर में x plus one upon x का स्क्वायर बराबर है ना, यहाँ से रूट हटाया तो यहाँ पे स्क्वायर हो गया, ठीक है, बात समझ में आ गई। यानी कि तेरह बराबर है, इसकी पूरे की वैल्यू कितनी होगी, तेरह होगी। इसकी जगह हम कितना लिख सकते हैं, तेरह। यहाँ से रूट हटाएंगे साइड स्क्वायर चढ़ जाएगा तो तेरह बराबर इतना होगा, ठीक है। अब देखिए इन दोनों इस प्रकार से लिख सकते हैं, इसको इस प्रकार से कैसे, मैं आपको थोड़ा सा बताता हूँ। इसको हम ओपन करेंगे, देखिए मैं आपको थोड़ा सा साइड में बताने की कोशिश करता हूँ, देखिएगा पहले, चलिए मैं आपको पहले साइड में दिखा देता हूँ, फिर वापस यहीं पे आते हैं। देखिए पहले हम इसको स्क्वायर को ओपन करते हैं, जैसे कि x a square plus b square plus two a b, ठीक है, ये हो गया।
इसके बाद दूसरा साइड हमने लिया तो इसको ओपन कर A square plus B square minus two A B, ठीक है, और प्लस इसमें फोर लिया है। अब यहाँ पे समझे एक्स एक्स कट जाएगा और यहाँ पे देखिए माइनस दो और प्लस दो कितना बचेगा, प्लस दो, एक्स एक्स कट गया। अब देखिए दोनों साइड यहाँ से x square plus one upon x square plus two, x square plus one upon x square और प्लस टू, बराबर बराबर वैल्यू है ना, बस मैंने समझाने के लिए आपको बताया। अब चलिए हम प्रश्न पर आते हैं। तो इसके प्लेस पे इतना लिख सकते हैं, क्लियर है। अब देखिएगा, अब इसको हम तेरह लिख सकते हैं क्योंकि तेरह की वैल्यू है ना ये, और फोर इस साइड आएंगे तो माइनस फोर हो जाएंगे, तो x minus one upon x का स्क्वायर अब माइनस में बन जाएगा, तेरह से चार जाएंगे नौ बचेगा, और नौ देखिए स्क्वायर इस साइड आएगा, इस पर रूट लग जाएगा। इस प्रकार से हमारा माइनस में अब x की वैल्यू बन गई, x minus one upon x. अब इसको हम बाहर निकालें, तीन हो जाएगा, x minus one upon x root से बाहर आएगा तीन। अब हमने चेंज कर लिया माइनस में, अब सिंपल कुछ नहीं करना, दोनों साइड क्यू कर दें तो हमारा काम बन जाए। क्यू करें ए माइनस, देखिए मैं आपको देखिए क्यू कर रहा हूँ तो आपको समझ भी आना चाहिए कि हो सकता है इसकी वैल्यू ज़रूरत पड़े, x minus one upon x बराबर तीन, इन दोनों का क्यू कर रहा हूँ दोनों साइड। तो एक देखिए ए माइनस बी का होल क्यू क्या होगा, ए क्यू, ठीक है, माइनस क्या होगा बी क्यू, फिर इसके बाद माइनस थ्री ए बी और ब्रैकेट होगा ए माइनस बी, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर एक्स एक्स कट गया, एक्स माइनस एक बटे एक्स की वैल्यू देखिए यहाँ से हम तीन रख दें, तीन रख दी तो यहाँ पे कितना हो गया तीन तीन नौ, कितना मिल गया यहाँ से हमें तीन तीन नौ मिल गया, कोई दिक्कत। और बराबर कुछ साइड ये तीन था ना, जिसका भी तो क्यों करेंगे कितना आएगा सत्ताईस, तो तीन तीन नौ और नौ उस साइड आएगा सत्ताईस से माइनस होगा, कितना बचेगा यहाँ पे दोस्तों सत्ताईस से नौ माइनस कर दीजिए, आपका कितना आएगा आ, कितना आएगा सत्ताईस से नौ माइनस करेंगे तो देखिए सत्ताईस से सॉरी तीन तीन नौ है, प्लस होगा उस साइड आएगा सत्ताईस में नौ जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा छत्तीस। हो सकता है थोड़ा सा घिचड़ पिचड़ हो गई हो तो आप समझने की कोशिश करना, यदि समझ में नहीं आया हो तो वीडियो को फिर से पीछे जाकर देख लेना है ना। मैं समझ सकता हूँ कि थोड़ा सा यहाँ पे लिखने में जितना साफ लिखूँगा उतना आपको बेहतर समझ में आएगा, लेकिन जगह की कभी कभी कमी हो जाती है, आपको एक्स्ट्रा इसमें समझाना पड़ा। हाँ ठीक है, बाकी आपको सवाल समझ में आ गया होगा। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं और आगे नेक्स्ट प्रश्न को सॉल्व करते हैं।
चलिए नेक्स्ट सवाल को समझते हैं। यदि four b square plus one upon b square बराबर दो हो तो हमें आंसर निकालना है आठ बी का क्यू प्लस एक बटे बी क्यू, इसका मान निकालना है। अब यहाँ पे हम देखें, देखिए यहाँ पर दोनों साइड यदि क्यू करते हैं तो यहाँ पे क्यू करते हैं, देखिए आठ चार का क्यू कितना होगा, चार चार सोलह और सोलह चौका चौंसठ, तो चौंसठ बी क्यू क्या होगा यहाँ पर देखिए फिर सिक्स हो जाएगा, यानी किसी भी तरह के इस तरीके से नहीं बना सकते, यानी कि इसको पहले चेंज करना होगा जैसे कि इससे पहले वाले प्रश्न में हमने किया, यानी इसके प्लेस पे हम क्या लिख सकते हैं, तो ध्यान दीजिएगा इसमें मैं थोड़ा सा साफ लिखने की कोशिश भी करूँगा, ठीक है। इसके प्लेस पे हम ऐसा लिख सकते हैं क्या, two b plus one upon b का स्क्वायर और माइनस फोर, ऐसा लिख सकते हैं। देखिए इसको बाहर सॉल्व करेंगे, ए प्लस बी का स्क्वायर तो कितना मिलेगा, ए स्क्वायर, यानी कि दो दूनी चार, b square plus one upon b square plus two a b, b से भी कट जाएगा और दो दूनी चार और चार से चार कट जाएगा, यानी कितना मिल जाएगा, यानी इसके प्लेस पे हम इतना लिख सकते हैं। यहाँ तक क्लियर है। अभी पहले इसे चेंज कर रहे हैं, तो इसका मान कितना है, इसका मान है दो, ठीक है, इसका मान कितना है दो। अब इसको देखें माइनस चार इस साइड आएंगे तो माइनस चार देखिए यहाँ पे आ गए, ठीक है, प्लस के हो जाएंगे, तो two b plus one upon b का स्क्वायर। तो यहाँ पे देखें चार और दो कितने होंगे, छः हो जाएंगे। Two b plus one upon b का स्क्वायर है और जे कितना हो जाएंगे, चार दो छः हो जाएंगे, ठीक है। अब मैं यहाँ पे चलिए एक स्टेप यहीं से कम करता हूँ, हमें यहाँ पे simple two b plus one upon b बनाना है, तो स्क्वायर उस साइड ले जाएंगे तो यहाँ पे रूट लग जाएगा, तो यहाँ पे मैं हटा दे रहा हूँ, ठीक है। अब बात को समझिएगा, हमें इसका मान निकालना है। तो अब दोनों साइड क्यू कर दें तो देखिए इसका क्यू करेंगे तो कितना मिल जाएगा, आठ b cube plus one upon b cube मिल जाएगा, तो आंसर निकल सकता है। दोनों साइड क्या घन कर रहा है ना, तो यहाँ पे करेंगे कितना हो जाएगा, होल क्यू करेंगे ए क्यू, यानी कि कितना हो जाएगा, इसका क्यू होगा तो दो का आठ और b cube plus one upon b cube a cube b cube plus three a b और फिर क्या आता है ब्रैकेट में आ जाता है थ्री ए बी ब्रैकेट में ए प्लस बी, ठीक है, इतना समझ में आ गया। अब यहाँ पे देखिए बी से तो बी कैंसिल हो जाएगी, और यहाँ पे एक चीज़ और समझते हैं हम, यहाँ पे बराबर में रूट छः भी चलेगा, इसके बराबर कितना है रूट छः, रूट छः का भी क्यू करेंगे ना, तो यहाँ पे गलती मत कर देना, रूट छः का क्यू, ठीक है।
तो यहाँ पे देखिए two b plus one upon b, two b plus one upon b, इसके प्लेस पर कितना मान आएगा, रूट सिक्स और दो तीन छः। तो यहाँ पे आप समझते हैं ना, आठ b cube plus one upon b cube plus दो तीन छः और इसमें रूट सिक्स रखेंगे तो कितना आ जाएगा, रूट सिक्स बराबर रूट सिक्स का क्यू, यानी कि तीन बार गुणा करना है तो दो बार करेंगे छः और एक बचेगा यानी सिक्स रूट सिक्स। तो ये उस साइड आएगा तो माइनस का हो जाएगा, ठीक है, उस साइड होगा माइनस का हो जाएगा, यानी कि आपस में घट जाएंगे तो कितना मिलेगा, ज़ीरो। तो इसका मान कितना आ गया, निकल कर ज़ीरो आ गया। कोई समस्या यहाँ तक नहीं है, अच्छे से समझ में आ गया। चलिए थोड़े से हार्ड लेवल के प्रश्न है तो मैंने सोचा कि आपको ये बताना चाहिए, क्योंकि परीक्षा में देखिए आपके चाहे ना आए लेकिन हमारे जो लेवल है वो आपको क्लियर होना चाहिए कि थोड़े से हार्ड लेवल के प्रश्न भी होते हैं जो सामान्यतः हमें थोड़ा सा परेशान करते हैं और जिसमें हमें थोड़ा सा बैलेंस करना होता है, या एक दो बार प्रैक्टिस करते हैं तो थोड़ा सा माइंड में आप याद रखते हैं स्टार्टिंग में, तो बाकी आप आसानी से उसको सॉल्व कर लेते हैं, ठीक है। अब चलिए इसके बाद अगला प्रश्न यहाँ पे देखते हैं। यदि ए बटे तीन बराबर बी बटे चार बराबर सी बटे सात हो तो a plus b plus c बटे सी का मान निकालना है। दोस्तों परीक्षा में काफ़ी बार प्रश्न पूछा गया, तो यहाँ पे देखना आपस में बराबर संख्या है तो इनको एक कोई कांस्टेंट संख्या के बराबर मान लें के के, तो यहाँ से ए की वैल्यू निकाल लें। ए बटे तीन बराबर के से तुलना करें तो ए बराबर कितना आएगा, थ्री के, इसी प्रकार से बी बराबर कितना आएगा, फोर के, और सी बराबर सात के। यहाँ तक कोई समस्या नहीं है। तो ए बी सी की जगह पे यहाँ पर रखेंगे सवाल में, तो यहाँ पे कितना आएगा, तीन के, चार के, सात के और बटे सी यानी कि सात के। तो चार तीन सात और सात चौदह के बटे सात के, के से के कट जाएगा, सात दूनी चौदह, तो आपका आंसर कितना आ गया, दो आ गया। ठीक है, जल्दी हो गया। कुछ प्रश्न ऐसे होते हैं जो देखते ही आंसर परीक्षा में बनते हैं और कुछ प्रश्न में थोड़ा समय लगता है। बस आपको रेगुलर अपनी पढ़ाई कंटिन्यू करना है, ठीक है, और डीमोटिवेट कभी नहीं होना है। डीमोटिवेट आप किस चीज़ से होते हैं कि आपको एक होप या फिर आपको एक, देखिए हमेशा कहते हैं ना सपने देखना चाहिए, तो सपने जब आप देखते हैं तो आप हमेशा पॉजिटिव रहते हैं, ठीक है। तो ज़रूर आप भी सपने देखिएगा, ज़रूर पूरे होंगे। अगला प्रश्न है, यदि x बटे बाई बराबर एक बटे तीन हो तो यहाँ से x square plus y square बटे x square minus y square का मान निकालना। तो इस तरीके के प्रश्न आपको बहुत ज़्यादा इजी करने के लिए सीधा मान रख दीजिए एक्स बराबर वन और वाई बराबर थ्री, तो डायरेक्ट रख दीजिए, आंसर मिल जाए। एक्स यानी वन का स्क्वायर वन प्लस वाई यानी कि तीन, तीन का स्क्वायर कितना होगा नौ, वन माइनस तीन का स्क्वायर नौ, तो दस बटे कितना आ जाएगा माइनस आठ, दो से काट दें दो पाँच दस और यहाँ पे दो चार आठ, माइनस है यहाँ पे तो माइनस पाँच बटे चार आपका उत्तर होगा, माइनस पाँच बटे चार बी वाला। यहाँ तक कोई समस्या नहीं है। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। चलिए अगला सवाल देखते हैं। यहाँ पर यदि a plus B plus C बराबर तेरह हो तथा a square plus B square plus C square बराबर उनहत्तर हो, उनहत्तर यानी सिक्सटी नाइन है ना, ठीक बोल रहा हूँ शायद मैं, सिक्सटी नाइन हो तो A B B C C A का मान यहाँ से हमें निकालना है। अब इस प्रश्न को समझना दोस्तों, देखिए इस प्रश्न में क्या है कि यहाँ पर देखिए यहाँ से फॉर्मूला बन जाएगा, ठीक है। शायद पेन सही नहीं चल रहा है, चलिए मैं कोशिश करता हूँ, नहीं तो चेंज कर दूंगा अभी। तो यहाँ पे दोनों साइड स्क्वायर करें, A plus B plus C का स्क्वायर, ठीक है। तो यहाँ पे तेरह का स्क्वायर भी होगा, ठीक है। इसका फॉर्मूला क्या होता है, A plus B plus C का होल स्क्वायर का फॉर्मूला होता है A square plus B square plus C square plus two A B two B C two C A होता है। तो टू कॉमन ही ले लें ताकि डायरेक्ट ही हो जाए ए बी बी सी और सी ए, ठीक है। इसके प्लेस पे हम इतना लिख सकते हैं, बराबर कितना है तेरह का स्क्वायर एक सौ उनहत्तर। तो यहाँ पर इसका मान पूछा है, इसका मान, ठीक है। तो इसका मान यहाँ पे हमें कितना लिखा है सिक्सटी नाइन प्लस टू, और इसका मान तो हमें निकालना है बी सी सी ए बराबर एक सौ उनहत्तर। तो जो उनहत्तर इस साइड है उस साइड ले जाए तो इससे माइनस हो जाए, कितना आएगा हंड्रेड आ जाएगा, और हंड्रेड देखिए हंड्रेड में इससे भाग लग जाएगा। बात अब आपको अच्छे से समझ आ गई होगी। सी ए बराबर उनहत्तर, यहाँ से माइनस हो कितना बचेगा सौ, तो यहाँ पे दो बचेगा तो दो नीचे आ जाएगा, दो से कट जाएगा कितना आ जाएगा पचास। तो आपका आंसर कितना आ गया, इसका मान आ गया पचास। तो ए वाला ऑप्शन राइट हो जाएगा। कोई समस्या यहाँ तक? चलिए नहीं है। तो अगला प्रश्न हम आगे देखते हैं। ध्यान से एक एक प्रश्न को समझिएगा और घर पर इनको सॉल्व करके देखना है, ठीक है। अगला प्रश्न है, यदि x बराबर ब्रैकेट में रूट टू प्लस वन इसकी घात कितनी है माइनस एक बटे तीन हो तो x की घात तीन माइनस एक बटे x की घात तीन का मान यहाँ से निकालना है। अब इसको समझना पहले ध्यान से, आ, है ना, क्यू निकालना है। तो पहले इसको देखें, x है तो x की घात क्यू करें, ठीक है, x की घात क्यू कर दें तो यानी दोनों की घात क्यू करना पड़ेगा। चलिए दोनों की घात क्यू करते हैं, माइनस एक बटे तीन, तो यहाँ पे तीन हो जाएगा, तीन से तीन कट जाएगा, तो x की घात तीन बराबर रूट टू प्लस वन, इसकी घात माइनस वन आई तो माइनस वन को प्लस करने के लिए इसको नीचे पहुंचा दें, जब भी नीचे रूट हो जाए तो इसका परिमेयकरण करते हैं हम, तो परिमेयकरण में देखिए प्लस है तो बीच में माइनस आ जाता है, ठीक है, ऊपर नीचे गुणा भाग हो जाता है। तो देखिए यहाँ पे फार्मूला बन रहा है A plus B A minus B, क्या होता है A square minus B square, ऊपर तो इतना ही आएगा ए स्क्वायर यानी कि रूट टू का स्क्वायर टू और वन का स्क्वायर वन, तो दो से एक जाएगा, दो से एक जाएगा, कितना बचेगा एक। तो यहाँ से एक्स क्यू हमें कितना मिल गया, रूट टू माइनस वन मिल गया, ठीक है। अब वन अपॉन एक्स क्यू और मिल जाए तो इसी को उल्टा कर दें, एक बटे एक्स क्यू इसको उल्टा करें तो इसको भी उल्टा कर दीजिए, रूट टू माइनस वन, तो इसका परिमेयकरण कर दें, नीचे रूट आ जाए तो चिन्ह अपोज उल्टा हो जाता है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे A minus B A plus B formula बन जाएगा, ऊपर कितना जाएगा रूट टू प्लस वन और नीचे ए स्क्वायर ए प्लस, देखिए A minus B A plus B, A square minus B square, A square यानी रूट टू का स्क्वायर टू और वन का स्क्वायर वन, तो दो से एक जाएगा एक बचेगा, एक नीचे ना लेके कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो ये किसकी वैल्यू आ गई, वन अपॉन एक्स क्यू की वैल्यू आ गई रूट टू प्लस वन। हमें निकालना क्या है, ये निकालना है, तो इसको इसमें सेट कर दें एक्स क्यू, एक्स क्यू की वैल्यू है रूट टू माइनस वन, अब बीच में आएगा माइनस, इसके बाद वन अपॉन एक्स क्यू, तो वन अपॉन एक्स क्यू की वैल्यू है यहाँ पर रूट टू प्लस वन, तो रूट टू प्लस वन है तो माइनस के अंदर मल्टीप्लाई होगा, माइनस हो जाएगा, रूट टू से रूट टू कैंसिल हो जाएगा, माइनस प्लस, तो माइनस वन और माइनस वन कितना आएगा आंसर, माइनस टू, ठीक है। तो माइनस टू आपका आंसर आ गया, ठीक है, कोई समस्या नहीं है। तो चलिए यहाँ पर हम वीडियो को कंप्लीट करते हैं। जो नेक्स्ट प्रश्न है आपको सॉल्व करना है, यदि ए बटे बी बराबर छः बटे सात हो तो ए प्लस टू बी बटे ए माइनस थ्री बी, इसका मान आपको निकालना है और कमेंट्स में आंसर बताना है, ठीक है। आज हमने बहुत सारे प्रश्नों को सॉल्व करा और लेवल भी कुछ अच्छे लेवल वाले प्रश्नों को भी हमने यहाँ पे सॉल्व करा। आगे की शायद दो से मैक्सिमम तीन वीडियो में कोशिश करेंगे हम अगली दो वीडियो में हमारा जो सिंप्लीफिकेशन वाला चैप्टर है सरलीकरण कंप्लीट हो जाए। इसके बाद हम आगे जो नेक्स्ट चैप्टर है उसको पढ़ेंगे। एक सीक्वेंस में चैप्टर को पढ़ रहे हैं, देखिए नंबर सिस्टम से बिल्कुल रिलेवेंट चैप्टर है जो आपका सिंप्लीफिकेशन है, इससे रिलेवेंट चैप्टर हम आगे डेसिमल नंबर को पढ़ लेंगे या फिर S C F S L C M जो ठीक लगेगा वो मैं आपको आगे पढ़ाते जाऊंगा, ठीक है। बस आप वीडियो को सपोर्ट करना, यानी कि चैनल को सपोर्ट करना है, वीडियो को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे तभी चैनल को सपोर्ट मिलेगा। और आप कमेंट्स ज़रूर कीजिए करें किया करें ताकि मुझे पता चले कि मैं और क्या बेहतर कर सकता हूँ, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। यदि ये टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं करा, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, ज्वाइन कर लेना। तो अगली वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।